सतगुरु। संत महात्माओं द्वारा रूहानियत के वर्णन के ढंग में थोड़ी बहुत भिन्नता पाई जा सकती है, परंतु सभी पूर्ण संतों ने रूहानी उन्नति के लिए सदगुरु के मार्गदर्शन और उनकी सहायता की आवश्यकता पर एक जैसा बल दिया है। सभी पूर्ण संत इस बात से सहमत हैं कि रूहानी उन्नति करके परमात्मा से मिलाप करने के लिए सदगुरु का होना अत्यंत आवश्यक है। सदगुरु की सहायता के बिना इस उद्देश्य में सफलता प्राप्त कर सकना असंभव है। वास्तव में रूहानियत की किसी शाखा को केवल उसके नियमों या सिद्धांतों के आधार पर ही नहीं परखा जा सकता, बल्कि ध्यान देने योग्य बात तो यह है कि उसका नेतृत्व करने वाला महात्मा कैसा है और उसकी आंतरिक पहुँच या रसाई कितनी है। कोई भी कला सीखने के लिए दो बातों की आवश्यकता होती है, प्रयत्न और युक्ति। बिना चले ना तो सफ़र खत्म हो सकता है और ना ही मंजिल पर पहुँचा जा सकता है। दरअसल बिना अभ्यास किए किसी कला में निपुणता प्राप्त नहीं की जा सकती। यही नियम रूहानी तरक्की पर भी लागू होता है। प्रयत्न और अभ्यास के बिना ऊँचा रूहानी अनुभव प्राप्त कर सकना असंभव है। परंतु केवल प्रयत्न या मेहनत ही काफ़ी नहीं। जब तक हमारे प्रयत्न की दिशा ठीक नहीं है और जब तक हम सही मार्ग पर नहीं चलते, तब तक लाभ होना तो दूर रहा, हानि का ही खतरा बना रहेगा। यदि हम रेलवे स्टेशन पर पहुँचने के लिए बड़ी फुर्ती और तेज़ी से चलें, परंतु अपना मुँह विपरीत दिशा की ओर कर लें तो जितना अधिक चलते जाएँगे, मंजिल से उतने ही दूर होते जाएँगे। अनेक जिज्ञासुओं के हृदय में परम सत्य के ज्ञान की प्रबल इच्छा और सच्ची तड़प तो होती है, परंतु उसकी प्राप्ति की असली युक्ति का ज्ञान नहीं होता। गुरु अमरदास जी कहते हैं कि परमात्मा की प्राप्ति के लिए पूजा या भक्ति तो सब करते हैं, परंतु उनको भक्ति की सच्ची युक्ति का ज्ञान नहीं है।
ਪੂਜਾ ਕਰੈ ਪਰ ਬਿਧ ਨਹੀਂ ਜਾਣੈ, ਦੂਜੈ ਭਾਏ ਮਲ ਲਾਈ।
जब संसार का कोई साधारण काम सीखने के लिए भी शिक्षक की आवश्यकता पड़ती है तो रूहानी मार्ग पर चलने के लिए तो राह के वाकिफकार उस्ताद की ज़रूरत कहीं अधिक है। क्योंकि इस सफ़र के राही को ना तो इस रास्ते का पता होता है और ना ही इस पर अकेले चलना खतरे से खाली है। यह रास्ता कई तरह के संकटों और खतरों से भरा हुआ है।
ख्वाजा हाफिज ने कहा है कि अगर मुर्शिद शराब में मुसल्ला रंगने के लिए भी कहे तो जैसा वह कहता है वैसा ही करो, क्योंकि जिस मार्ग पर वह खुद चल चुका है उसके रास्तों और रस्मों से वह बेखबर नहीं है।
ब मैं सज्जादा रंगी कुन गरद पीरे मुगां गोयद के सालिक बेखबर नु बवद ज़े राहो रस्मे मंज़िल हा।
मौलाना रूम विस्तार पूर्वक कहते हैं कि तेरा सफर कई संकटों और खतरों से भरा हुआ है, इसलिए तू राह के वाकिफकार यानी भेदी को जरूर साथ ले। जो कोई भी कामिल मुर्शिद के बिना इस रास्ते पर चलने का प्रयत्न करता है, काल या शैतान की शक्तियां उसको कुमार्ग पर ले जाकर दुखों के कुएं में फेंक देती हैं। यदि तेरे सिर पर पूरे सदगुरु का हाथ नहीं है तो शैतान तेरे अंदर सदा तरह तरह के वहम, संशय, भ्रम आदि पैदा करता ही रहेगा और तुझे हमेशा परेशान रखेगा। तुझसे पहले तुझसे अधिक कई बुद्धिमान अकेले सफर करने की मूर्खता के कारण शैतान के हाथों हानि उठा चुके हैं।
पीर रा बगुज़ी के बेपीर ई सफ़र हस्त बस पुर आफ़तो खौफो ख़तर। हर के ऊ बे मुर्शिदे दर राह शुद ऊं ज़े गूलां गुम रहो दर चाह शुद। गर न बाशद साया ए पीरे फुज़ूल पस तुरा सरगश्ता दारद बांगे गूल। गूलत अज़ रह अफगनद अंदर गज़ंद अज़ तु दाही तर दरी रह बस बुदंद।
गुरु नानक साहिब ने लोगों को समझाया कि हमारा संसार में मौजूद होना और चौरासी यानी आवागमन का अंग बने रहना ही इस बात का पक्का सबूत है कि हम अपने प्रयत्न द्वारा इस जाल से छुटकारा प्राप्त नहीं कर सकते। गुरु अर्जन साहिब ने बड़े सुंदर ढंग से वाणी में कहा है कि हे परमात्मा, यदि जीव अपने आप तुझसे मिलाप कर सकता तो किसका मन चाहता कि तुझसे बिछुड़कर इस रचना के दुखों की चक्की में पिसता रहे। उस परमात्मा से मिलाप का आनंद केवल पूरे संतों की संगति द्वारा ही प्राप्त हो सकता है।
आपन लिया जे मिलै विछड़ क्यों रोवन साधु संग प्रापते नानक रंग माणन।
केवल गुरु नानक साहिब की वाणी ही नहीं, बल्कि श्री आदि ग्रंथ की संपूर्ण वाणी सदगुरु की महिमा और सदगुरु के प्यार से परिपूर्ण है। प्रोफेसर पूरन सिंह का कथन है।
कि गुरु नानक के बाद आने वाले पंजाब के सभी भक्तों व महात्माओं ने गुरु साहिब की वाणी के आधार पर ही अपनी वाणी रची। भाई गुरदास की वाणी का भी यही प्रधान स्वर है। प्रोफेसर पूरन सिंह अपनी पुस्तक the spirit of oriental poetry में भाई गुरदास के उदाहरण से कहते हैं कि सतगुरु का स्पर्श प्राप्त होने से अंतर में रूहानी प्रकाश भर जाता है, स्थूलता और मलिनता दूर हो जाती है और जीव के पथ पर अटूट प्रेम का नूर निरंतर झरता रहता है। शिष्य जागते हुए भी सोया रहता है और सदगुरु की दया से वह भी परमेश्वर जैसा ही निर्मल हो जाता है। भाई गुरदास गुरु के बिना शिष्य की कल्पना ही नहीं कर सकते, क्योंकि दोनों के मिलाप से ही संसार में रूहानियत के दिव्य जीवन का जहूर होता है। जहां भी शिष्य की दृष्टि जाती है, उसको वही दिव्य जीवन दिखाई देता है। सभी वस्तुएं उसे प्रेम प्रकट करने का माध्यम लगती हैं, वह प्रेम जो कि गुरु और शिष्य के बीच होता है। उसे अपना सदगुरु सदा एक मनुष्य देह को धारण करने वाले परमात्मा के रूप में दिखाई नहीं देता, बल्कि उसका मन गुरु के प्रेम में इतना लीन रहता है कि उसे अपने सदगुरु के सिवाय और कुछ दिखाई नहीं देता। अपने एक पद में भाई गुरदास कहते हैं, मेरे हृदय में प्रकाश की उस प्राणदायी मदिरा की एक बूंद टपका दे, पवित्रता के सभी नियमों को तोड़ दे और मेरा नाम उन परहेजगारों की सूची में से काट दे जो जीवन का अमृत नहीं पीते। गुरु गोबिंद सिंह जी के भक्त भाई नंदलाल अपने जिंदगी नामे में बड़े अनुपम ढंग से पूरे सदगुरु की महिमा करते हैं। आप कहते हैं, कामिल मुर्शिद की जबान इलाही भेद प्रकट करती है। परमात्मा की सूरत पूरे गुरु की सूरत धारण करके सामने आ जाती है। इसलिए तू कामिल मुर्शिद की सूरत मन में धारण कर ले। जिस हृदय पर कामिल मुर्शिद का स्वरूप छप जाता है, उसके अंदर परमात्मा का शब्द भी घर कर लेता है।
मुर्शद कामिल बुवद दीदार हक, कस ज़बानश बिश्नवी इसरार हक। सूरत हक मुर्शद कामिल बुवद, नक्शे ऊ कायम दरून दिल बुवद। नक्शे ऊ चूं दर दिले कस जा कुनंद, हरफे हक अंदर दिलश मा वा कुनंद।
सतगुरु की आवश्यकता।
सदगुरु का प्यार क्या है? इस प्रश्न से दूसरा प्रश्न यह पैदा होता है कि सदगुरु है क्या? यदि सदगुरु भी साधारण नाशवान मनुष्य ही है तो उसके साथ प्यार करने के बजाय क्यों ना सीधा उस सर्वव्यापक परमेश्वर से ही प्यार किया जाए, जो सृष्टि के कण कण में समाया हुआ है। मनुष्य के प्रेम का पात्र केवल निर्लिप्त और पूर्ण प्रभु ही होना चाहिए, क्योंकि केवल पूर्ण का प्रेम ही हमें जगत या इसके प्रेम से मुक्त कर सकता है। जो खुद अधूरा या अपूर्ण है, उसका प्यार हमें माया के भ्रमों में ही भटकाता रहेगा और हमारा चौरासी के चक्र से छुटकारा नहीं करा सकेगा। परंतु यह बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है कि उस सर्वव्यापक निराकार परमेश्वर को अपनी प्रीति तथा भावनाओं का आधार नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि जो भावना के दायरे में नहीं आ सकता, वह प्रेम के दायरे में भी नहीं आ सकता, उसके साथ प्यार भी नहीं किया जा सकता। वास्तव में ऐसी सत्ता को प्यार करना और उसकी भक्ति करना तो एक और रहा, उसके बारे में यह निश्चयपूर्वक कहना भी कठिन होगा कि वह है भी या नहीं। यह सत्य तो एक सूक्ति का रूप धारण कर चुका है कि किसी व्यक्ति या हस्ती को प्यार करने के लिए उसका मौजूद होना यानी जिंदा होना आवश्यक है। वह परमपिता परमात्मा भी मनुष्य के इस संकट से अनजान नहीं है, इसलिए उसने संसार में पूर्ण संत सद्गुरुओं को हर काल और हर समय में भेजने का नियम बनाया है। यही कारण है कि पूर्ण संत सद्गुरु भटके और भूले हुए जीवों को उपदेश देने और मार्ग दिखाने के लिए सदा संसार में आते रहते हैं। परमात्मा के भेजे हुए पूर्ण संत सद्गुरु अंधेरे में भटक रहे जीवों को शब्द यानी नाम के भेद का प्रकाश देते हैं, जिसके अभ्यास से जीव जन्म मरण के चक्र से मुक्ति प्राप्त कर लेते हैं। गुरु साहिब फरमाते हैं कि शब्द यानी नाम के बिना मुक्ति नहीं मिलती और सद्गुरु के बिना शब्द यानी नाम का भेद प्राप्त नहीं होता, क्योंकि परमात्मा ने अपने मिलने का यही कुदरती नियम बनाया है।
बिन गुर शब्द न छूटिए देखो विचारा, जे लख करम कमावही बिन गुर अंधियारा। अंधे अकली बाहरे क्या तिन स्यों कहिए, बिन गुर पंथ न सूझई कित बिध निर्बहिए।
ਸੱਚੈ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਪਤ ਹੋਈ, ਬਿਨ ਨਾਵੈ ਮੁਕਤ ਨ ਪਾਵੈ ਕੋਈ, ਬਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਕੋ ਨਾਉ ਨ ਪਾਏ, ਪ੍ਰਭ ਐਸੀ ਬਣਤ ਬਣਾਈ ਹੈ।
इससे पता चलता है कि उस परमात्मा ने खुद ही जीवों के कल्याण के लिए संत सदगुरु का रूप धारण करके संसार में आने का नियम बनाया है। सदगुरु उस परमात्मा का ही प्रकट रूप है, क्योंकि केवल उसके प्रकट रूप से ही प्रेम किया जा सकता है। यदि केवल प्रेम के द्वारा ही परमात्मा का मिलाप प्राप्त किया जा सकता है तो परमात्मा से मिलाप के साधन में सतगुरु एक आवश्यक कड़ी है।
ਮਨ ਰੇ ਕਿਉ ਛੂਟੈ ਬਿਨ ਪਿਆਰ, ਗੁਰਮੁਖ ਅੰਤਰ ਰਵ ਰਹਿਆ, ਬਖਸ਼ੇ ਭਗਤ ਭੰਡਾਰ। ਬਿਨ ਗੁਰ ਪ੍ਰੀਤ ਨ ਊਪਜੈ, ਹਉਮੈ ਮੈਲ ਨ ਜਾਏ।
गुरु साहिब दक्षिणी ओंकार में बड़े खूबसूरत ढंग से फरमाते हैं कि हर व्यक्ति परमात्मा के लिए अरदास यानी प्रार्थना करता है, परंतु जिसको भी वह परमात्मा अपने साथ मिलने का दान देना चाहता है, पूरे गुरु के द्वारा देता है।
ਦੇ ਦੇ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਈ, ਜੈ ਭਾਵੈ ਤੈ ਦੇ, ਗੁਰੂ ਦੁਆਰੈ ਦੇਵਸੀ, ਤਿਖਾ ਨਿਵਾਰੈ ਸੋਏ।
Guru Nanak साहिब ने गुरु की आवश्यकता पर ही जोर नहीं दिया, बल्कि सदगुरु का प्रत्यक्ष होना अनिवार्य माना है। परंतु सवाल यह उठता है कि क्या भूतकाल में हुआ कोई पूर्ण संत सदगुरु हमारा गुरु नहीं हो सकता? क्या ऐसा महात्मा हमें रूहानी मार्गदर्शन और सहायता नहीं दे सकता? अपने समय के जीवित सतगुरु के बिना काम क्यों नहीं चल सकता? हमें यह बात याद रखनी चाहिए कि प्राचीन काल में आए पूर्ण सदगुरु इसीलिए परमात्मा से हमारे पास आए थे कि हम सीधे ही परमात्मा से या उसमें समा चुके पिछले पूर्ण महात्मा से लाभ नहीं उठा सकते। वजह उनकी सामर्थ्य की नहीं, हमारी मजबूरी की है, क्योंकि हम अपनी वर्तमान अवस्था में उनसे सहायता लेने में समर्थ नहीं हैं। हम आज तक एक देश से दूसरे देश में जा चुके सूर्य से प्रकाश नहीं ले सकते। दूसरे देश में जा चुके सूर्य से लाभ उठाने के लिए हमें उस देश में जाना पड़ेगा। इसी प्रकार यदि हम खुद सचखंड जा सकते तो हमें ना आज और ना कभी पहले किसी सदगुरु की आवश्यकता होती। वक्त का सदगुरु पहले परमेश्वर के स्तर से हमारे स्तर पर आता है और फिर हमें परमात्मा यानी उस स्तर पर ले जाता है जिस पर पिछले पूर्ण संत महात्मा पहुंच चुके हैं।
इसलिए परमात्मा से जुड़ने के लिए कहें या पिछले समय में हुए पूर्ण संतों से जुड़ने के लिए कहें, हर हालत में वक्त के पूरे गुरु की आवश्यकता है। यह ठीक है कि पिछले संतों की रचनाओं और वाणी का हमारे मन पर गहरा प्रभाव पड़ता है और उनसे हमारे मन में उनके बताए गए मार्ग पर चलने का शौक पैदा होता है। इसमें भी कोई संदेह नहीं कि जो जीव उन महात्माओं के जीवन काल में उनकी संगति में आए, उन महात्माओं ने उन जीवों को परमात्मा से मिलाकर अपना यानी परमात्मा का ही रूप बना दिया। परंतु वे महात्मा अब मनुष्य लोक से जा चुके हैं और आज हम अपने रूहानी सफर में उनसे कोई अमली सहायता नहीं ले सकते। जीवित सदगुरु। वास्तव में सदगुरु शब्द का अर्थ ही जीवित यानी साक्षात सदगुरु है। पूर्ण सतगुरु और परमात्मा में यह अंतर है कि सतगुरु देह स्वरूप में हमारे सामने प्रत्यक्ष प्रकट होता है, जबकि परमात्मा अपने निराकार स्वरूप में हमारे लिए अलग है। जब पूर्ण महात्मा देह का चोला उतार देता है तो वह वापस जाकर निराकार परमेश्वर में समा जाता है। उस हालत में उसमें और निराकार परमेश्वर में कोई भेद नहीं रहता। इसलिए रूहानी सफर या परमात्मा से मिलाप के लिए प्राचीन समय में हुए किसी संत महात्मा पर निर्भर रहने से तो सीधा परमात्मा पर ही निर्भर रहना चाहिए, क्योंकि महात्मा और परमात्मा एक हो चुके हैं। उस अवस्था में किसी मध्यस्थ की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। सीधे परमात्मा से सहायता प्राप्त करने का अर्थ है कि हमें ना आज के और ना ही किसी प्राचीन समय के महात्मा की आवश्यकता है। इसका यह भाव हुआ कि हमें सदगुरु की कोई आवश्यकता ही नहीं। उस हालत में इस प्रश्न का उत्तर देना होगा कि संसार में पूर्ण संत महात्मा क्यों आते रहे हैं। संतों के दो रूप होते हैं। एक तो इस संसार में विचरने के लिए स्थूल शरीर, जब तक कोई संत जीवित है, इस शरीर की आवश्यकता है। दूसरा, संतों का शब्द रूप होता है। इसे शब्द रूप कहें या परमेश्वर रूप कहें, कोई अंतर नहीं। इस रूप द्वारा संत इस संसार में रहते हुए भी निराकार परमेश्वर से जुड़े यानी अभेद होते हैं और शरीर का चोला त्यागने के बाद भी वे उसी रूप में जाकर समा जाते हैं।
गुरु अर्जन साहिब समझाते हैं कि केवल देह के अंतर के कारण परमात्मा और पूर्ण संत दो नहीं होते। शरीर का भेद होने के बावजूद दोनों वास्तव में एक हैं।
ਹਰ ਕਾ ਸੇਵਕ ਸੋ ਹਰ ਜੇਹਾ, ਭੇਦ ਨ ਜਾਣੋ ਮਾਣਸ ਦੇਹਾ।
जब हम कहते हैं कि परमात्मा की प्राप्ति के लिए सदगुरु की आवश्यकता है तो इसका यह अर्थ नहीं कि परमात्मा से मिलने के लिए परमात्मा की आवश्यकता है, क्योंकि शरीर का चोला त्याग चुका महात्मा इस समय परमात्मा ही बन चुका है। इसलिए सतगुरु की आवश्यकता का अर्थ ही अपने समय के जीवित देहधारी महात्मा की जरूरत है। महात्मा का देह स्वरूप केवल तब तक रहता है जब तक वह इस मनुष्य लोक में जीवित है। उसके बाद उसका मनुष्य लोक में कार्य समाप्त हो जाता है। समय का सदगुरु ही प्रकट या प्रत्यक्ष सदगुरु है। इसलिए यदि हमें सदगुरु की आवश्यकता है, जैसा कि और सभी ग्रंथ शास्त्र बार बार हमें याद दिलाते हैं कि हमें सदगुरु की जरूरत है, तो निसंदेह इसका यही अर्थ है कि हमें अपने समय के प्रत्यक्ष जीवित देहधारी सदगुरु की आवश्यकता है, क्योंकि शरीर का चोला त्याग चुका महात्मा तो सदा के लिए परमात्मा में समा चुका है। हम केवल उसी महात्मा से लाभ उठा सकते हैं जो आज प्रत्यक्ष हमारे सामने उपस्थित हो, जो हमें शब्द से जुड़ने का भेद दे सके और अपने साथ ऊपर के रूहानी मंडलों में ले जा सके। गुरु नानक साहिब खुद बहुत सुंदर ढंग से संकेत करते हैं कि जो सदगुरु के दर्शन करता है, उससे दीक्षा और शब्द का भेद लेता है, अपना तन मन उस पर अर्पण करता है, वही सूरत को बाहर से अंदर ले जाकर अपने आप की पहचान करने और परमेश्वर का भेद पाने में सफल होता है।
ਸਤਿਗੁਰ ਦੇਖਿਆ ਦੀਖਿਆ ਲੀਨੀ, ਮਨ ਤਨ ਅਰਪਿਓ ਅੰਤਰਗਤ ਕੀਨੀ, ਗਤ ਮਿਤ ਪਾਈ ਆਤਮ ਚੀਨੀ।
यदि हम खुले दिल और निष्पक्ष भाव से विचार करें तो हम पाएंगे कि पिछले समय के संत महात्माओं पर हमारा विश्वास केवल हमारी कल्पना पर ही आधारित है। इसका कोई वास्तविक और तर्कपूर्ण आधार नहीं है। पिछले किसी गुजर चुके महात्मा और आज के किसी जिज्ञासु में कोई संबंध स्थापित नहीं हो सकता। हम अपने मन में अवश्य सोच लेते हैं कि प्राचीन समय में हुआ अमुक महात्मा हमारा गुरु है, परंतु उस महात्मा की ओर से तो कोई हाँ यानी मंजूरी नहीं होती कि उसने हमें शिष्य या सेवक स्वीकार कर लिया है।
यदि हम पिछले समय के एक महात्मा को छोड़कर पिछले समय के ही किसी दूसरे महात्मा को गुरु धारण कर लेते हैं तो ना पहला महात्मा यह बताता है कि उसने हमें अपना शिष्य बनाने से खारिज कर दिया है और ना ही दूसरा यह सूचित करता है कि उसने हमें अपना शिष्य या सेवक बनाना स्वीकार कर लिया है। किसी जीव को अपना शिष्य या सेवक स्वीकार करना या ना करना केवल सदगुरु का अधिकार है, शिष्य का नहीं। कोई व्यक्ति किसी महात्मा को अपना गुरु बनने के लिए विवश नहीं कर सकता। इस तरह जीवित शिष्य और गुजर चुके सदगुरु के बीच कोई वास्तविक संबंध स्थापित नहीं होता। यह केवल हमारे मन का भ्रम या धोखा होता है। हम उसकी सहमति के बिना ही अपनी ओर से सोचते रहते हैं कि हम अमुक महात्मा के शिष्य बन चुके हैं। ऐसी स्थिति में हमारा मन ही हमारा अगुआ या गुरु होता है और हम मन के कहने पर ही चलते हैं। एक और बात विचारणीय है कि जब हम ऐसा विश्वास कर लेते हैं कि एक विशेष महात्मा के बाद संसार में कोई दूसरा पूर्ण महात्मा नहीं आएगा तो हम उस महात्मा से पहले और बाद में संसार में आने वाले जीवों के साथ बहुत बड़ा अन्याय करते हैं। वह परमपिता परमात्मा जो न्याय ही नहीं, प्रेम और दया की मूर्ति भी है, अपनी दया मेहर में कोई भेदभाव नहीं कर सकता। वह कभी यह नहीं कर सकता कि थोड़े से समय के लिए ही अपने संत महात्माओं को संसार में भेजे और उन महात्माओं से पहले या पीछे संसार में आने वाले जीवों को मुक्ति प्राप्त करने और अपने साथ मिलाप कर सकने के अधिकार से दूर रखे। ऐसी स्थिति में वे लोग जो किसी संत के आने से पहले संसार में आए, विशेष तौर पर अभागे कहलाएँगे, क्योंकि वे बेचारे तो उस महात्मा की कोई ख्याली तस्वीर भी नहीं बना सकते, जिसके लिए शायद यह कहा जाए कि वह अकेला ही सब आने वाली पीढ़ियों का मुक्तिदाता है। वास्तव में परमात्मा की दया मेहर का स्रोत कभी नहीं सूखता। अपनी अपार दया के कारण ही उसने ऐसा प्रबंध कर रखा है कि संसार कभी भी पूर्ण संत सद्गुरुओं से खाली नहीं रहता।
संसार में समाज और राजनीति के नियम या कानून बदल सकते हैं, पर यह ईश्वरीय कानून कभी नहीं बदल सकता कि परमात्मा से मिलाप करने की इच्छुक आत्माओं की सहायता के लिए कोई न कोई पूर्ण संत सदा संसार में मौजूद रहेगा। जिस आत्मा में परमात्मा से मिलने की सच्ची तड़प या सच्चा विरह होगा, उसकी सहायता के लिए पूरा सदगुरु जरूर प्रकट होगा। गुरु नानक साहिब कहते हैं, हे प्रभु, तेरे संत हर युग में धन्य हैं, जो सदा तेरे गुण गाते हैं और जिनकी रसना पर सदा तेरे प्रेम के गीत हैं।
जुग जुग संत भले प्रभ तेरे, ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਵੈ ਰਸਨ ਰਸੇਰੇ।
वास्तव में गुरु नानक के घर की वाणी में बार बार इस बात पर जोर दिया गया है कि पूरे सदगुरु के बिना कभी भी परमात्मा से मिलाप नहीं हो सकता।
ਮਤ ਕੋ ਭਰਮ ਭੁੱਲੈ ਸੰਸਾਰ, ਗੁਰ ਬਿਨ ਕੋਇ ਨ ਉਤਰਸ ਪਾਰ। ਬਿਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵੇ ਨਾਮ ਨ ਪਾਈਏ, ਪੜ ਥਾਕੇ ਸ਼ਾਂਤ ਨ ਆਈ ਹੇ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਭ ਇਹ ਜਨਾਈ, ਬਿਨ ਗੁਰ ਮੁਕਤ ਨ ਪਾਈਏ ਭਾਈ। ਬਿਨ ਗੁਰ ਦਾਤੇ ਕੋਇ ਨ ਪਾਏ, ਲੱਖ ਕੋਟੀ ਜੇ ਕਰਮ ਕਮਾਏ। ਸਾਧੂ ਸਤਿਗੁਰ ਜੇ ਮਿਲੈ, ਤਾਂ ਪਾਈਏ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ। ਸੋ ਬੂਝੈ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਏ, ਹਉਮੈ ਮਾਰੇ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦੇ ਪਾਏ।
सदगुरु के प्रति प्रेम और श्रद्धा का भाव केवल गुरु घर की वाणी तक ही सीमित नहीं है। ईरान के सूफी संतों की लेखनी में भी इस गहरे प्रेम और श्रद्धा के दर्शन होते हैं। उदाहरण के लिए शम्स तबरेज के कलाम में आता है, यदि तू रब का दीदार करना चाहता है तो संतों के चरणों की धूली को अपनी आँखों का सुरमा बना, क्योंकि उनमें जन्म से अंधे को भी आँखें दे सकने की सामर्थ्य है। अंधों से आपका भाव ऐसे लोगों से है जिनको सर्वव्यापक परमात्मा कहीं नजर नहीं आता।
ਗਰ ਅਯਾਂ ਖਾਹੀ ਜ਼ ਖਾਕੇ ਪਾਏ ਈਸ਼ਾ ਸੁਰਮਾ ਸਾਜ਼। ਜਾਂ ਕੇ ਈਸ਼ਾ ਕੋਰੇ ਮਾਦਰ, ਜ਼ਾਦ ਰਾ ਰਾਹਬਾਂ ਕੁਨੰਦ।
सच्चा सदगुरु। संत महात्माओं और ग्रंथ शास्त्रों की वाणी में यह जान लेने के बाद कि परमात्मा की प्राप्ति के लिए पूरे सदगुरु की सहायता प्राप्त करना आवश्यक है, यह जानना भी जरूरी है कि पूरा सदगुरु किसे कहते हैं।
पूरा सदगुरु वह महात्मा है जिसने अपनी रूहानी चढ़ाई में सतपुरुष यानी परमात्मा से मिलाप कर लिया है और जो दूसरे जीवों की भी परमात्मा से मिलाप करने में सहायता करता है। परमात्मा से मिलाप कर लेना और परमात्मा से मिलाप करवा सकने में समर्थ होना पूरे सदगुरु के मुख्य लक्षण हैं। ऐसा महात्मा उच्चतम रूहानी प्राप्ति का पुंज होता है। वह ऐसी कुंजी है जो जिज्ञासु के रूहानी सफर के द्वार पर लगे ताले को खोलने का काम करती है। गुरु अंगद साहिब कहते हैं कि सदगुरु कुंजी है, जीव ताला है, मन कोठा है और तन छत है। गुरु के बिना ताला नहीं खुल सकता और गुरु के सिवाय किसी दूसरे के पास कुंजी नहीं है।
गुर कुंजी पाहु निवल, मन कोठा तन छत। नानक गुर बिन मन का ताक न उगड़ै, अवर न कुंजी हੱਥ।
सदगुरु स्वयं रूहानी अभ्यास द्वारा परमात्मा से मिलाप कर चुका है। उसकी आत्मा परमात्मा में समाकर परमात्मा का रूप हो चुकी है। पहले कह चुके हैं कि सबसे ऊँचे रूहानी अनुभव का असली अर्थ ही परमात्मा में समाकर परमात्मा का रूप हो जाना है। गुरु साहिब इस विषय में संकेत करते हैं कि परमात्मा ने अपने आप को गुरु के अंदर रखा है।
ਗੁਰ ਮਹਿ ਆਪ ਰਖਿਆ ਕਰਤਾਰੇ।
गुरु अर्जन साहिब कहते हैं कि परमात्मा के भक्त देह में बैठे होने के कारण देखने में अवश्य परमात्मा से भिन्न लगते हैं, परंतु वास्तव में वे उससे भिन्न नहीं होते। जिस प्रकार समुद्र से उठी हुई लहर समुद्र में ही समा जाती है, उसी प्रकार हरि के सच्चे सेवक अर्थात संत परमेश्वर रूपी समुद्र की लहरें होती हैं। वे लहर के रूप में भी समुद्र का ही अंग होते हैं और लहर की तरह ही अंत में परमात्मा रूपी समुद्र में समा जाते हैं।
ਹਰ ਕਾ ਸੇਵਕ ਸੋ ਹਰ ਜੇਹਾ, ਭੇਦ ਨ ਜਾਣੋ ਮਾਣਸ ਦੇਹਾ। ਜਿਉ ਜਲ ਤਰੰਗ ਉਠੈ ਬਹੁ ਭਾਂਤੀ, ਫਿਰ ਸਲਲੈ ਸਲਲ ਸਮਾਇਂਦਾ।
मुर्शिद या सदगुरु के परमात्मा में समाकर परमात्मा का रूप हो जाने का भाव शम्स तबरेज बड़े सुंदर ढंग से समझाते हैं। वह सर्वशक्तिमान परमात्मा पहले मजबूत ताला लगाकर खुद दरवाजे के पीछे छिपकर बैठ जाता है और फिर खुद ही इंसानी चोला पहनकर दरवाजा खोलने के लिए आ जाता है।
आ पातशाह आज़म दरबस्ता बूद मुहकम, पोशीद दल के आदम, यानी के बरदर आमद।
पूरे सदगुरु की एक बड़ी निशानी गुरु नानक देव जी यह भी बताते हैं कि ऐसा सदगुरु अपने शिष्य को अंदर परमात्मा से विशाल करने के समर्थ बनाता है और यह काम वह पाँच शब्दों की युक्ति या साधना द्वारा करता है। पाँच शब्द। गुरु नानक साहिब के सिद्धांत में शब्द को ही सारी दृश्य और अदृश्य सृष्टि का कर्ता और आधार माना गया है और शब्द को ही मुक्ति या परमेश्वर प्राप्ति का एकमात्र साधन स्वीकार किया गया है। इस विचारधारा में पंच शब्द का जिक्र किया गया है, जिसको समझ लेना जरूरी है। एक ओर तो एक शब्द द्वारा संपूर्ण सृष्टि की रचना तथा दूसरी ओर पाँच शब्द की बात में जो परस्पर विरोधाभास प्रतीत होता है, उसका वास्तविक कारण यह है कि शब्द तो एक ही है और एक शब्द ही सारी सृष्टि में समाया हुआ है, परंतु यह शब्द पाँच रूहानी मंडलों में से गुजरता हुआ पाँच भिन्न भिन्न रूप धारण कर लेता है। नदी का अपने स्रोत से निकलते समय आवाज व आकार और होता है, पहाड़ों में मार्ग बनाते समय और, घाटी में और, मैदानों में और तथा समुद्र में समाने से पहले और। इसी प्रकार शब्द की एक ही धारा अलग-अलग रूहानी मंडलों से गुजरती हुई अलग-अलग प्रकाश और अलग-अलग धुनों का रूप धारण कर लेती है। नदी के भिन्न-भिन्न आकार, स्वरूप और आवाज़ों के विषय में पूरी जानकारी हासिल करने के लिए उस सारे रास्ते का पूरा ज्ञान होना चाहिए जिसमें से नदी निकलकर आती है। इसी तरह पूरे सदगुरु को अलग-अलग मंडलों में शब्द के अलग-अलग प्रकाश और इसकी अलग-अलग धुनों या आवाज़ों का पूरा ज्ञान होना चाहिए। गुरु नानक साहिब कहते हैं कि सच्चा सदगुरु जीव को शरीर रूपी घर में ही परमात्मा का निज घर दिखा देता है और इसकी निशानी वे पाँच शब्द हैं जो जीव इस रूहानी सफर में अपने अंदर सुनता है।
घर मैं घर देखाए दे, सो सतगुर पुरख सुजान, पंच शब्द तुन कार धुन, तह बाजै शब्द नीसान।
पाँच शब्दों का वर्णन गुरु साहिब और भारत के अन्य अनेक संतों ने ही नहीं, बाहर के देशों के सूफी फकीरों ने भी किया है। ख्वाजा हाफिज के फारसी कलाम में आता है, तू खामोश होकर अंदर आसमान से आती हुई पाँच नौबतें सुन।
ये पाँच नौबतें छह चक्रों और सात आसमानों के पार से आती हैं।
खामोश ओ पंज नौबत बिश्नो ज़े आसमाने का आ आसमाने बेरूं ਜਾਂ ਹਫਤ ਓ ਈ ਸ਼ਸ਼ ਆਮਦ।
सदाचारपूर्ण जीवन। नेक और पवित्र जीवन रूहानी उन्नति के लिए जरूरी शर्त है और रूहानी उन्नति का कुदरती परिणाम भी। ऊँचे रूहानी जीवन से नेकी इस प्रकार फूट फूट कर निकलती है जिस प्रकार फूल से सुगंधी। सच्चा महात्मा वह नहीं है जिसका रूहानियत में केवल उसूली या सैद्धांतिक विश्वास हो। सच्चा महात्मा वास्तव में वह है जो अपने अंदर रूहानी अनुभव प्राप्त करके अमली तौर पर सच के दर्शन कर लेता है। दूसरे शब्दों में, सच्ची रूहानियत में परमात्मा के विषय में लफ्जी या किताबी ज्ञान पर जोर नहीं दिया जाता, बल्कि अमली तौर पर उससे मिलाप करने पर जोर दिया जाता है। जो व्यक्ति शरीर को खाली करके आँखों के पीछे सुरत एकाग्र करके अंदर शब्द की आवाज और शब्द के प्रकाश से नहीं जुड़ा, वह साधु या महात्मा कहलाने का अधिकारी नहीं। अपने अंतर में शब्द का साक्षात अनुभव करने के लिए निर्मल रहनी या नेक जीवन जरूरी है। इस मार्ग पर चलने के इच्छुक जिज्ञासु और साधक के आचरण में पूर्ण निर्मलता का होना आवश्यक है। नेक आचरण के साथ ही उसकी कमाई भी नेक होनी चाहिए। गुरु साहिब कहते हैं कि दरगाह में केवल वही दान कबूल होता है जो अपनी हक हलाल की नेक कमाई में से दिया जाए।
नानक अग्गै सो मिलै जे खट्टे घाले दे।
गुरु साहिब के कहने का भाव है कि हक हलाल की कमाई का कुछ भाग प्रसन्नतापूर्वक दूसरों में बांटना और परमार्थ के कामों में खर्च करना भी जरूरी है। इस तरह के वन छक्कड़ अर्थात बांट कर खाने वाले व्यक्ति को परमात्मा के सच्चे मार्ग की पहचान हो जाती है।
घाल खाए किछ हत्थों दे, नानक राह पछाणे से।
नेक कमाई से बने भोजन का मन पर भी नेक प्रभाव होता है। इससे रूहानी अभ्यास में सहायता मिलती है। इसके विपरीत बुरी कमाई या पराई कमाई का भोजन रूहानी उन्नति में रुकावट डालता है। रूहानी उन्नति चाहने वाले के लिए केवल यही ध्यान रखना काफी नहीं कि कैसा भोजन किया जाए, बल्कि यह देखना भी जरूरी है कि भोजन कैसी कमाई से आया है और साथ ही भोजन उत्तेजना तथा विकार उत्पन्न करने वाला नहीं होना चाहिए। गुरु साहिब कहते हैं।
ਬਾਬਾ ਹੋਰ ਖਾਣਾ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਆਰ, ਜਿਤ ਖਾਧੈ ਤਨ ਪੀੜੀਏ, ਮਨ ਮੈਂ ਚੱਲੈ ਵਿਕਾਰ।
इस प्रकार सच्चे परमार्थी का जीवन अंदर और बाहर से एक सा होना चाहिए। गुरु साहिब ने बड़े स्पष्ट शब्दों में पाखंड या दिखावे के जीवन का खंडन किया है। सच्चे परमार्थी के सोचने और कहने तथा कथन और क्रिया या कथनी और करनी में पूरी एक स्वरता होनी चाहिए। उसकी कथनी, करनी और रहनी उसके विचार का दर्पण होनी चाहिए। गुरु साहिब उन लोगों के बारे में साफ तौर पर कहते हैं कि जो बाहर से पवित्र और बड़े नेक बनकर दिखाते हैं, परंतु अंदर से झूठे और दुष्ट होते हैं। ऐसे लोग चाहे सारी आयु तीर्थों पर स्नान करते रहें, कभी निर्मल नहीं हो सकते।
ਅੰਦਰੋਂ ਝੂਠੇ ਪੈਜ ਬਾਹਰ, ਦੁਨੀਆ ਅੰਦਰ ਫੈਲ, ਅਠਸਠ ਤੀਰਥ ਜੇ ਨਾਵੈ, ਉਤਰੈ ਨਾਹੀ ਮੈਲ।
गुरु साहिब ने अपने समय के पंडितों और काजियों की खास तौर पर जोरदार शब्दों में आलोचना की है, जो दुनिया को नेक पाक होने का दिखावा करते थे, परंतु अंदर से साधारण लोगों की तरह ही बुराइयों या विकारों के शिकार थे। आप कहते हैं कि काजी इंसाफ की कुर्सी पर बैठता है, वह तस्बीह यानी माला फेरता है और परमात्मा का नाम लेता है, परंतु वह रिश्वत लेकर ना इंसाफी करता है। यदि कुछ कहें तो कुरान शरीफ की आयतें सुनाना शुरू कर देता है।
ਕਾਜੀ ਹੋਏ ਕੈ ਬਹਿ ਨਿਹਾਏ, ਫੇਰੇ ਤਸਬੀਹ ਕਰੇ ਖੁਦਾਏ, ਵੱਢੀ ਲੈ ਕੇ ਹੱਕ ਗਵਾਏ, ਜੇ ਕੋ ਪੁੱਛੈ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਸੁਨਾਏ।
फिर गुरु साहिब फरमाते हैं कि परमात्मा के नाम पर व्यापार करने वाले लोगों के जीवन को धिक्कार है। उनकी परमार्थ की खेती उजड़ जाती है और उनके पास साथ ले जाने के लिए कुछ नहीं बचता।
ਧ੍ਰਿਗ ਤਿੰਨਾ ਕਾ ਜੀਵਿਆ, ਜੇ ਲਿਖ ਲਿਖ ਵੇਚੈ ਨਾਉ, ਖੇਤੀ ਜਿਨ ਕੀ ਉਜੜੈ, ਖਲਵਾੜੇ ਕਿਆ ਥਾਉ।
सांसारिक पदार्थों तथा धन दौलत की तृष्णा हमेशा रूहानी उन्नति के मार्ग में भारी रुकावट रही है। धन संपत्ति आदि के लोभ में आकर जीव को भले बुरे तक का ध्यान नहीं रहता। अधिक मिलने से उसकी तृष्णा बढ़ती ही जाती है। जैसे जैसे लोभ की पूर्ति होती है, वैसे वैसे लोभी का लोभ और बढ़ता जाता है। गुरु साहिब कहते हैं कि चाहे सारे लोगों की दौलत भी क्यों ना मिल जाए, लोभी की तृष्णा पूरी नहीं हो सकती।
ਭੁੱਖਿਆਂ ਭੁੱਖ ਨ ਉਤਰੀ, ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆਂ ਭਾਰ।
सांसारिक पदार्थों के पीछे पागल हुआ जीव चोरी, ठगी, बेईमानी और अन्य खोटे कर्म करने से भी नहीं झिझकता।
ਲੱਖ ਚੋਰੀਆਂ ਲੱਖ ਜਾਰੀਆਂ ਲੱਖ ਕੂੜੀਆਂ ਲੱਖ ਗਾਲ, ਲੱਖ ਠੱਗੀਆਂ ਪਹਿਨਾਮੀਆਂ ਰਾਤ ਦਿਨਸ ਜੀ ਨਾਲ।
Guru Nanak साहिब फरमाते हैं कि धन दौलत का जाल और प्रभाव इतना दुखपूर्ण है कि यह पाप के बिना इकट्ठी नहीं होती और मरने पर साथ नहीं जाती। इसके द्वारा अनेक बर्बाद हो चुके हैं और अनेक हो रहे हैं।
ਇਸ ਜਰ ਕਾਰਨ ਘਣੀ ਵਿਗੁੱਤੀ, ਇਨ ਜਰ ਘਣੀ ਖੁਆਈ, ਪਾਪਾਂ ਬਾਝੋਂ ਹੋਵੈ ਨਾਹੀ, ਮੋਇਆਂ ਸਾਥ ਨ ਜਾਈ।
बेईमानी की कमाई करने वाले हिंदू और मुसलमान दोनों ही की गुरु साहिब ने एक जैसी आलोचना की है। हिंदू गाय के और मुसलमान सुअर के मांस को खाना पाप समझते हैं। गुरु साहिब कहते हैं कि पराया हक मारना गाय और सुअर के मांस खाने के बराबर है। आपके कथन के अनुसार गुरु या पीर दरगाह में उनकी ही सहायता करता है जो पराए हक का मुर्दार खाने से परहेज करते हैं।
ਹੱਕ ਪਰਾਇਆ ਨਾਨਕਾ ਉਸ ਸੂਅਰ ਉਸ ਗਾਏ, ਗੁਰ ਪੀਰ ਹਾਮਾ ਤਾਂ ਭਰੇ ਜਾਂ ਮੁਰਦਾਰ ਨ ਖਾਏ।
शाकाहारी भोजन। गुरु नानक साहिब शाकाहारी भोजन के बड़े दृढ़ समर्थक थे। शाकाहारी भोजन का रिवाज भारत के अहिंसा और जीव दया के प्राचीन सिद्धांत पर आधारित है। जैन मत के संस्थापक भगवान महावीर और बौद्ध मत के संस्थापक महात्मा बुद्ध के वक्त से आज तक भारत के नैतिक और धार्मिक जीवन में इस सिद्धांत पर जोर दिया गया है। मोहसिन फानी अपनी प्रसिद्ध फारसी रचना दबिस्तान मज़ाहिब में, जो कि गुरु नानक के विषय में एक विश्वसनीय पुस्तक है, उसमें लिखता है, वे यानी गुरु नानक साहिब मांस शराब के प्रयोग के विरुद्ध थे। उन्होंने स्वयं इन वस्तुओं के प्रयोग से परहेज किया और जीवों के प्रति निर्दयतापूर्ण व्यवहार के विरुद्ध प्रचार किया। उनके ज्योति ज्योत समा जाने के बाद उनके कुछ अनुयायियों ने मांस खाना शुरू कर दिया। जब गुरु नानक की गद्दी के गुरु अर्जन देव को इस बात का पता चला तो उन्होंने लोगों को मांस खाने से मना किया और फरमाया, मांस खाना गुरु नानक साहिब के हुक्म के खिलाफ है। आदि ग्रंथ में कई स्थानों पर गुरु नानक साहिब ने अपनी वाणी में हिंदुओं और मुसलमानों के धार्मिक नेताओं, पुरोहितों और मुल्लाओं के पाखंड भरे जीवन की जबरदस्त आलोचना की है। ऐसे विवरणों में आपने मांसाहार का विशेष खंडन किया है।
आप जपजी में एक स्थान पर कहते हैं कि संसार में अनेक लोग जीव हत्या के पाप के भागी बनते हैं और अनेक मलेच्छ बुद्धि वाले लोग अपवित्र भोजन ग्रहण कर रहे हैं।
ਅਸੰਖ ਗਲਵਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ।
आप कहते हैं कि ब्राह्मण लोगों को यज्ञोपवीत धारण करने के लिए कहता है, पर उसकी अपनी करनी यह है कि वह बकरे काटकर और पकाकर खाता है। मांस खाने वाले मुल्ला नमाज पढ़कर अपनी नेकी जाहिर करते हैं और जीवों के गले पर छुरियाँ चलाने वाले ब्राह्मण अपने गले में यज्ञोपवीत पहने फिरते हैं। ऐसे लोगों की रहनी भी झूठी है और उनका खाना पीना भी झूठा है। ब्राह्मण माथे पर तिलक लगाकर और शरीर पर धोती बांधकर फिरते हैं, परंतु उनके हाथों में छुरियाँ हैं और वे कसाईयों की तरह जीव हत्या करते हैं।
ਤਗ ਕੱਪਾਹੋ ਕਤੀਏ ਬਾਹਮਣ ਵੱਟੇ ਆਏ, ਕੋ ਬੱਕਰਾ ਰਿਨ ਖਾਇਆ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਪਾਏ। ਮਾਣਸ ਖਾਣੇ ਕਰੈ ਨਿਵਾਜ, ਛੁਰੀ ਵਗਾਇਨ ਤਿਨ ਗਲ ਤਾਗ। ਤਿਨ ਘਰ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਪੂਰੈ ਨਾਦ, ਓਨਾ ਵੀ ਆਵੈ ਓਈ ਸਾਧ। ਕੂੜੀ ਰਾਸ ਕੂੜਾ ਵਾਪਾਰ, ਕੂੜ ਬੋਲ ਕਰੈ ਆਹਾਰ। ਸਰਮ ਧਰਮ ਕਾ ਡੇਰਾ ਦੂਰ, ਨਾਨਕ ਕੂੜ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ। ਮੱਥੈ ਟਿਕਾ ਤੇੜ ਧੋਤੀ ਕਖਾਈ, ਹੱਥ ਛੁਰੀ ਜਗਤ ਕਾਸਾਈ।
गुरु साहिब द्वारा जारी किए गए गुरु के लंगर में भी कभी मांस परोसने की आज्ञा नहीं दी गई। गुरुद्वारों यानी धर्म स्थानों के प्रबंध में आए कई परिवर्तनों के बावजूद इनमें आज तक मांस, शराब और अन्य नशीली चीजों के प्रवेश की इजाजत नहीं दी गई है, ताकि इन स्थानों की पवित्रता भंग ना हो। जन्म साखियों में मक्का और मदीना से संबंधित साखियों से और भाई बाले की जन्म साखी से भी इस विचार की पुष्टि होती है कि गुरु साहिब के समय शाकाहारी भोजन का रिवाज था। छठी पातशाही ने भी अपने हुक्मनामों में संगत को मांस व मछली खाने से मना किया था। भारतवर्ष में शाकाहारी भोजन की परंपरा कर्मों के कानून पर आधारित है। कर्मों के कानून की दृढ़ धारणा है कि कोई भी जीव अपने किए हुए कर्मों के फल से नहीं बच सकता। उसका फल चाहे इस जन्म में मिले या फिर किसी अगले जन्म में, पर मिलेगा अवश्य। बीज बोना फसल काटने की मजबूरी के साथ जुड़ा हुआ है। जो इस जन्म में किसी को मारता है, उसको किसी अगले जन्म में उसके हाथों मरना भी पड़ेगा। जो किसी पशु की जान लेता है, उसे अपने कर्मों का लेखा भुगतने के लिए जान देनी भी पड़ेगी।
भारत की शायद ही कोई ऐसी विचारधारा हो जिसमें कर्म और फल के नियम को ना माना गया हो। यह नियम इस जन्म तक ही सीमित नहीं है, भावी जन्मों तक भी फैला हुआ है। गुरु साहिब कहते हैं कि कर्मों का कानून केवल किंवदंती नहीं, एक सच्ची वास्तविकता है और हर एक को अपने किए हुए कर्मों का फल स्वयं भोगना पड़ता है।
ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਏ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਓ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਓ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਓ। ਸੁਖ ਦੁਖ ਪੁਰਬ ਜਨਮ ਕੇ ਕੀਏ, ਸੋ ਜਾਣੈ ਜਿਨ ਦਾਤੈ ਦੀਏ, ਕਿਸ ਕੋ ਦੋਸ਼ ਦੇ ਤੂੰ ਪ੍ਰਾਣੀ, ਸੋ ਆਪਣਾ ਕੀਆ ਕਰਾਰਾ ਹੇ। ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ।
भारतवर्ष के धर्मों में प्रचलित शाकाहारी भोजन के पीछे एक अन्य महत्वपूर्ण विचारधारा काम कर रही है कि हमारे आहार का हमारे विचार और आचार पर बहुत प्रभाव पड़ता है। कुछ ऐसे सात्विक भोजन हैं जो शांति और धैर्य में वृद्धि करते हैं और ऐसे राजसी और तामसिक भोजन भी हैं जो उत्तेजना और विकारों को जन्म देते हैं। ऐसे भोजन भी हैं जो भजन सिमरन के लिए आवश्यक एकांत वातावरण के अधिक अनुकूल हैं और ऐसे भोजन भी हैं जिनसे सांसारिक उद्यम और भागदौड़ के जीवन में रुचि बढ़ती है। गुरु साहिब कहते हैं,
ਰਸ ਘੋੜੇ ਰਸ ਸੇਜਾ ਮੰਦਰ, ਰਸ ਮੀਠਾ ਰਸ ਮਾਸ, ਏਤੇ ਰਸ ਸਰੀਰ ਕੇ ਕਹਿ ਘਟ ਨਾਮ ਨਿਵਾਸ।
संत महात्माओं ने इस बात पर जोर दिया है कि केवल ऐसे भोजन का सेवन करना चाहिए जो रूहानी उन्नति में सहायता देने वाला हो, क्योंकि जैसा कि प्रसिद्ध है, जैसा खाए अन्न वैसा होए मन। इसलिए संत महात्मा जोरदार शब्दों में अपने शिष्यों और सेवकों को मांस, मछली, अंडे, शराब और नशीले पदार्थों और दवाइयों आदि के प्रयोग की सख्त मनाही करते हैं। वे उनको दाल, अनाज, फल, सब्जी और मेवे के प्रयोग की ताकीद करते हैं, क्योंकि इनसे बना भोजन स्वास्थ्य और भजन सिमरन दोनों के लिए लाभदायक है। अंतिम शब्द। अरस्तु ने एक स्थान पर अपने महान गुरु के विषय में ये विचार प्रकट किए हैं। प्लेटो इतना बड़ा है कि कोई छोटा व्यक्ति उसकी प्रशंसा करने के योग्य नहीं है। क्या गुरु नानक साहिब के विषय में की गई हमारी महिमा पर यही कथन लागू नहीं होता?
हम साधारण तौर पर गुरु साहिब की महिमा करते रहते हैं कि वे महान समाज सुधारक थे। हम कहते हैं कि उन्होंने भिन्न भिन्न संप्रदायों के लोगों को आपस में प्रेम और प्यार से रहना सिखाया। हम यह भी कहते हैं कि उन्होंने जाति पांति के भेदभाव को समाप्त किया। निसंदेह गुरु साहिब ने काफ़ी सीमा तक यह सब करने में सफलता पाई, परंतु यह तो उनके महान उपदेश का मामूली सा परिणाम था। जितनी मान्यता इन सब बातों के लिए हम उन्हें देते हैं, वे उनसे कहीं अधिक महान थे। जो लोग उनकी संगति में आए, गुरु साहिब ने उनको अपने महान उपदेश पर चलने के योग्य बनाया और परम सत्य की पहचान करने की सामर्थ्य बख्शी। गुरु साहिब ने उनको उस सत्य का केवल बौद्धिक ज्ञान ही प्रदान नहीं किया, बल्कि अंदर सत्य के साक्षात दर्शन भी करा दिए। उन्होंने लोगों को इस सच का जीता जागता अनुभव कराया कि एक ही सर्वव्यापक परमेश्वर सब में समाया हुआ है। उन्होंने लोगों को यह प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करने के योग्य बनाया कि समस्त बाहरी भेदभाव केवल दिखावे के और बनावटी हैं, जबकि सारी सृष्टि के जीवों के अंदर एक ही परमात्मा का नूर फैल रहा है। गुरु साहिब ने अपने आंतरिक रूहानी अनुभव के आधार पर इस पूर्ण एकता का ऐसा दृढ़ ज्ञान दिया है कि हर प्रकार का द्वैत एक भ्रम बनकर रह गया है। इस प्रकार के रूहानी प्रकाश और सहज ज्ञान के बाद किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े और वैर विरोध की गुंजाइश ही कैसे रह सकती है? प्रेम और दया के रूप उस प्रभु में समा जाने के बाद जीवात्मा में किसी प्रकार का स्वार्थ, द्वेष, क्रोध और घृणा के लिए स्थान ही कहाँ बचता है? किसी महान संत सदगुरु के संसार से चले जाने के बाद सदा यही खतरा बना रहता है कि समय बीतने के साथ उनका ऊँचा और निर्मल उपदेश कहीं निर्मल ना हो जाए, उसमें पतन ना आ जाए या उसको लोग बिल्कुल भूल ही ना जाएँ। मुझे पूरी आशा है कि गुरु नानक साहिब द्वारा प्रकाश में लाई गई सच की निर्मल ज्योति सदा पूरी शान के साथ जलती रहेगी और लोगों का मार्ग रोशन करती रहेगी। मैं गुरु साहिब के जीवन और उपदेश के इस वर्णन की समाप्ति एक विनम्र प्रार्थना के साथ करना चाहूँगा। हे परम पिता परमेश्वर, हमें निर्मल बुद्धि दे ताकि हम गुरु साहिब के उपदेश को सही अर्थों में समझ सकें और हमें बल बख्श कि हम इस उपदेश को अपने जीवन में उतार सकें।